तो गाइज बादशाह जैसा चूतिया जब दुनिया में जिंदा हो और यो यो हनी सिंह की अच्छी तारीफें हो रही हो तो कैसे बर्दाश्त कर लेगा। लेकिन लॉजिकल बात यह है कि आज हम बादशाह के चुतियापे पे बात तो करेंगे, उसके साथ साथ एक नए टैलेंट के बारे में भी बात करने वाले हैं। नए टैलेंट का नाम है स्ट्रीट सेलिब्रिटी केडन शर्मा, जो कि हेड करता है हैदराबाद से। और आज हम बात करने वाले हैं MTV Hustle 0.3 के बारे में। यस, 0.3 या 0.3, whatever you call it. तीसरा सीजन MTV Hustle का, पिछले वाला MC स्क्वायर जीता था और इस बार मुझे केडन शर्मा के चांसेस हाई लग रहे हैं क्योंकि एक डिफरेंट सा टैलेंट है और बहुत ही कमाल का टैलेंट है। हैदराबाद में सीन चेंज करने वाला जो आर्टिस्ट है वो है केडन शर्मा, क्योंकि पहला मैंने स्ट्रीट रैपर देखा है वहाँ पे, मैंने हैदराबाद में और कोई रैपर अभी तक नहीं देखा। एंड हाँ, सीन चेंज करना इसको बोलते हैं, नहीं तो लोग अपने गानों में लिख लिख के लगाते हैं मैंने सीन चेंज किया, लोगों का कम बैक ही नहीं हो रहा। कौन सा सीन चेंज किया बादशाह ने, पहले तो मेरे को ये लिख के बताओ। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं केडन शर्मा के यो यो हनी सिंह के फैन को, फैंडम को लेके। रीजन बताता हूँ। देखो, बादशाह की ऑब्वियसली जलती है हनी सिंह से, तो एक सीधी सीधी सी बात है, बादशाह जिस शो का जज हो वहां पे जाके कोई आर्टिस्ट ये तो बोलेगा नहीं कि मैं यो यो हनी सिंह का फैन हूँ। तो केडन ने बड़े स्मार्टली एक वर्ड बोला कि भाई I love mafia Mundeer, और माफिया मुंडीर छोड़ने वाले लोग तो माफिया मुंडीर का पार्ट थे ही नहीं, because मैं नहीं मानता कि जो लोगों ने बिना किसी रीजन के सिर्फ दूसरे बंदे को डाउनग्रेड करने के लिए माफिया मुंडीर छोड़ी हो उसको हम माफिया मुंडीर का पार्ट माने। अल्टीमेटली माफिया मुंडीर लाया कौन था? यो यो हनी सिंह। और ये बात बोली किसने? सब ने, इवन जो क्रेडिट की भीख मांग रहे हैं दस साल से उन्होंने भी। लेकिन लॉजिक की मैं बात करूं अगर तुम्हारे सामने, केडन बोलना चाह रहा था कि मुझे यो यो हनी सिंह की वजह से रैप के बारे में पता चला, so I would like to be a part of that hierarchy and getting into the team of Ikka. तो अब उसने बड़ा स्मार्टली बोल दिया। कितने लोगों को लगता है कि केडन शर्मा यो यो हनी सिंह का फैन है और कितने लोगों को नहीं लगता? ये कमेंट में लिख के मेरे को बताना। <laughs> मेरे को पता है तुम लोग क्या लिखने वाले हो और सही लिखोगे तुम लोग। मेरे को ये भी पता है कि इस बार योयो आर्मी इस टैलेंट को सपोर्ट जरूर करेगी because अच्छा टैलेंट है यार। और गाइज चलो वो तो हम एक साइड पर रख देते हैं, कंट्रोवर्शियल स्टफ एक जगह हो जाता है, लेकिन Kayden Sharma is such a brilliant talent. मेरे को उसका गाया एक एक वर्ड बड़ा मज़ेदार लगा, अच्छा लगा, and I would love to see him more doing songs and grow as much as he can. Best of luck to Kayden Sharma and may he win Hustle, not only Hustle but also win many hearts out of the world. तो भाई मज़ा, बड़ा मज़ा आएगा if such talent comes up, और ऐसे टैलेंट को लिटरली मौके देता रहना चाहिए। और शायद ये हसल का सबसे अच्छा पार्ट है कि नए आर्टिस्ट आगे आते हैं। बाकी कुछ तो मेरा दोस्त आ गया पुराना, इसको तो मैं पहले से जानता हूँ, ये तो बहुत चल ही रहा है वहाँ पे। लेकिन एक आध कोई जो बेचारे केडन जैसे नए आते हैं जिनको ये पहले से नहीं जानते हैं, जो out of the out of Hustle मौका नहीं दे सकते, उनकी बात कर रहा हूँ मैं, नहीं तो आके आधे से ज़्यादा तो मैं इक्का को पहले से जानता हूँ, मैं बादशाह बाजी को पहले से जानता हूँ, ये चल रहा है वो तो फिर अब क्या कर लोगे। पहले तो मेरे को ये नहीं समझ में आता कि ये इसको जज बनाया किस बुद्धू ने है, मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा क्यों बनाया भाई, क्या दिख गया था तुम्हें इसमें? जियान तो है ही ये, चलो जियान है, चलो टैलेंट के बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन जो इसने हरकतें अपने बाप के बारे, मेरा मतलब हनी सिंह के बारे में करी हैं, उस वजह से कोई रिस्पेक्ट नहीं है इस बंदे की, मैं इतना देख लिया। लेकिन कम बैक तो हो गया भाई, कम बैक कम बैक करने वाले लोग वहीं बैठे रह जाएंगे। वो पोचा मार मार के ना कितना टैलेंट कर दिया है, वो वो ही करते रह जाओगे लिटरली। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और गाइज दो लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं REACTION BY RG पे, और इस पे पच्चीस हज़ार करवा दो यार, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो, बिकॉज बहुत सारी वीडियोस आप लोगों के लिए लाइंड अप है।